स्वागत है आपका Divya Himachaltv में। मैं हूं दीक्षा शर्मा। शाम के छह बज चुके हैं और प्रदेश की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। कई लेटेस्ट अपडेट्स आज इस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। देखिए, विशेष तौर से बड़ी बात पुलिस भर्ती को लेकर करेंगे, क्योंकि भर्ती नियमों में एक दफा फिर संशोधन होने जा रहा है। तीन नए बदलाव किए जाएंगे फिर से पुलिस भर्ती नियमों में। आखिरकार ये बदलाव कौन से हैं, बिल्कुल जानकारी हम आप तक पहुंचाने वाले हैं। दूसरी बड़ी बात उन चार पोस्ट कोड्स को लेकर करेंगे जिनकी भर्ती को लेकर शेड्यूल अगले सप्ताह जारी होने वाला है। ये कौन-कौन से पोस्ट कोड्स है, बिल्कुल अपडेट बारीकी से हम आपके साथ साझा करने वाले हैं, क्योंकि एक तरह से बेरोजगार युवाओं का इंतजार खत्म हुआ है जो कि नई भर्तियों के इंतजार में बने हुए थे। कंडक्टर भर्ती और वेटनरी फार्मासिस्ट की भर्ती की बात कहां तक पहुंची है, क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट भी लगा हुआ है। तीन उपचुनाव होने हैं विधानसभा क्षेत्रों में, जिस वजह से तीन जिलों में ही कोड ऑफ कंडक्ट लगा दिया गया है। तो अब इस भर्ती को लेकर भी, दोनों भर्तियों को लेकर ही नई अपडेट सामने आई है, जानकारी देंगे। और किन महिलाओं को पैंतालीस सौ रुपए की राशि दी गई है उनके खाते में, यानी कि तीन महीने के पंद्रह सौ दे दिए गए हैं। ये पहले ही मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से ऐलान कर दिया गया था कि पंद्रह सौ की राशि महिलाओं के खाते में डाल दी जाएगी और तीन महीने की राशि एक साथ डाली जाएगी, तो कुल मिलाकर ये पैंतालीस सौ बनता था। आज खुद मुख्यमंत्री की ओर से आंकड़ा दिया गया है नारकंडा में कि कितनी महिलाओं को ये राशि दी जा चुकी है और आने वाले समय में जिन महिलाओं ने आवेदन नहीं किए हैं उनके लिए अब यहाँ पर क्या मापदंड तय किए गए हैं। शुरुआत मौसम से करना चाहेंगे, क्योंकि मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से पूर्वानुमान जारी किया गया है कि अठारह जून से Himachal प्रदेश में मौसम करवट बदलने वाला है। प्री मानसून की बौछारें देखने के लिए मिलेगी। उन्नीस से इक्कीस जून के बीच ये मौसम बदल जाएगा और बारिश के भी पूरे-पूरे आसार जताए गए हैं। हालांकि देखिए, अगर आज की बात करें तो नौ क्षेत्रों में चालीस डिग्री से ऊपर तापमान दर्ज किया गया है और आठ जिलों में लू चली है, जिसमें ऊना, हमीरपुर, बिलासपुर, कांगड़ा, कुल्लू, शिमला, मंडी और सिरमौर है। अगली बात शिक्षा क्षेत्र से करना चाहेंगे। शिक्षकों से आवेदन मांगे गए हैं। देखिए, पाँच सितंबर को क्योंकि स्टेट अवार्ड से शिक्षकों को नवाजा जाता है, लेकिन उससे पहले शिक्षकों की छंटनी की जाती है कि किन्होंने, किन किन शिक्षकों ने यहाँ पर बेहतरीन कार्य किए हैं, बाकी गतिविधियों में भी जिनकी भागीदारी रही हो, ऐसे ही शिक्षकों को स्टेट अवार्ड से नवाजा जाता है। तो ये कौन-कौन से शिक्षक होंगे, फिलहाल इसका फैसला तो कमेटी करेगी, लेकिन डेप्यूटी डायरेक्टर्स को निर्देश जारी कर दिए गए हैं शिक्षा विभाग के निदेशालय की ओर से कि जल्द से जल्द ऐसे शिक्षकों की लिस्ट भेजी जाए। पहले शिक्षकों को आवेदन करना होगा, इसके लिए उन्हें तीस जुलाई तक का समय दे दिया गया है। उसके बाद कोई भी आवेदन नहीं लिया जाएगा और जैसे ही डेप्यूटी डायरेक्टर्स के पास ये आवेदन पहुंच जाएंगे तो जिला स्तर की कमेटी इनकी छंटनी करेगी, फिर ये शिक्षा निदेशालय पहुंचने वाले हैं और उसके बाद कहीं जाकर स्टेट अवार्ड से किन-किन शिक्षकों को नवाजा जाता है ये हम देखने वाले हैं।
देखिए, एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। जिला मुख्यालय नाहन के साथ लगती ग्राम पंचायत में ये मामला बताया जा रहा है, जहां एक पेड़ पर दो शव मिले हैं लटके हुए। आत्महत्या का ही फिलहाल ये मामला माना जा रहा है। युवक और युवती के शव है। प्रेम प्रसंग से भी इस पूरे मामले को जोड़कर देखा जा रहा है, लेकिन आसपास के क्षेत्र में पूरी तरह से सनसनी फैली हुई है। और कुछ दिन पहले ही ये आत्महत्या युवक और युवती की ओर से कर ली गई थी, क्योंकि सड़ी गली हालत में ये शव मिले हैं। शिनाख्त तक इन शवों की नहीं हो पा रही है। मेडिकल कॉलेज में पोस्टमार्टम के लिए दोनों शव भेज दिए गए हैं और इसके बाद गांव के लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान नज़र आ रहे हैं। ये रामाधौन सड़क पर जंगल में एक पेड़ से लटके हुए दोनों शव पाए गए हैं। काफ़ी दिन पहले की ये बात बताई जा रही है, क्योंकि बिल्कुल ही क्षत विक्षत हालत में ये शव बताए जा रहे हैं। तो ऐसे में चेहरों की पहचान नहीं हो पाई है। पोस्टमार्टम के बाद ही कुछ पता लग पाएगा। हालांकि अधिकतर लोगों का भी वहीं वहां पर यही मानना है कि हो सकता है ये प्रेम प्रसंग से जुड़ा ही मामला हो और दोनों ने आत्महत्या एक साथ कर ली हो किसी कारण से। लेकिन अभी पुलिस जांच कर रही है, उसके बाद ही सच्चाई सामने आ पाएगी। अब लेकिन इस बीच भाजपा की ओर से कई सवाल उठाए गए हैं लॉ एंड ऑर्डर जैसी स्थिति को लेकर। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल की ओर से ये कहा जा रहा है कि आखिरकार Himachal प्रदेश की लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति को क्या हो गया है। रोजाना सनसनीखेज मामले सामने आ रहे हैं। कुछ दिन पहले एक बाप ने ही अपने बेटे को चाकू से मार दिया था। ढाई साल का बेटा था। पहले उसे एक मंजिल से दूसरी मंजिल पर फेंका, चाकू से भी उसके गले पर वार किया और फिर पानी का मटका भी उस पर फेंका। हालांकि गनीमत ये रही कि बच्चे की जान बच गई है, लेकिन लगातार इस तरह के हादसे सामने आ रहे हैं, या तो आत्महत्या के या फिर मर्डर केसेस या जान से अपने ही परिवार वाले दूसरे लोगों को मारते हुए यहाँ नजर आ रहे हैं। यानी कि एक ही परिवार में दो लोग एक दूसरे के साथ इस तरह से मारपीट कर रहे हैं कि वो एक तरह से जानलेवा मारपीट बताई जा रही है। तो लॉ एंड ऑर्डर जैसी स्थिति को क्या हो गया है, लोगों की मानसिकता को क्या हो गया है और इन, इन मामलों पर अंकुश लगाने के लिए सरकार क्या कुछ कर रही है, ये भी यहाँ विपक्ष की ओर से सवाल उठाया गया है। हालांकि देखिए, एक बात और डॉक्टर राजीव बिंदल की ओर से कही गई है कि अभी जिस तरह की स्थिति पानी को लेकर बनी है या जंगलों में आगजनी के जो मामले सामने आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं सरकार की मिसमैनेजमेंट है और इस पर पूरा ध्यान दिया जाना चाहिए, अंकुश इन सभी मामलों पर लगना चाहिए, फिर चाहे क्राइम से जुड़े मामले हों या फिर पानी की किल्लत हो या जंगलों में जिस तरह से आग लग रही है और वन संपदा को नुकसान पहुंच रहा है। भाजपा से जुड़ी अगली अपडेट देना चाहेंगे आज, क्योंकि सत्रह संगठनों की समीक्षा बैठक हुई है, इसमें चुनावों को लेकर रणनीति तैयार की गई है और ये जानकारी भी डॉक्टर राजीव बिंदल की ओर से ही दी गई है कि जितने भी संगठन हैं उनकी रिपोर्ट मंगवा ली गई है। अब एक फाइनल रिपोर्ट तैयार की जाएगी कि कौन-कौन सी कमियां पिछले चुनावों में रह गई थी जो कि इस बारी के उपचुनावों में ना दोहराई जाए। तो इस पर रणनीति तैयार की जाएगी। फाइनल रिपोर्ट अब तैयार होने वाली है सभी संगठनों से रिपोर्ट आने के बाद।
देखिए, नीट परीक्षा को लेकर एक और याचिका सुप्रीम कोर्ट में दायर हो गई है। ये 20 छात्रों से जुड़ा एक ग्रुप है जिन्होंने मांग ये उठाई है कि किसी स्वतंत्र एजेंसी को या सीबीआई को ये जांच सौंप दी जाए। इससे पहले भी कई याचिका सुप्रीम कोर्ट में ऐसी पहुंच गई है। नीट परीक्षा का जो परिणाम घोषित हुआ है उसमें कई तरह की विसंगतियां बताई जा रही है और जिन छात्रों को ग्रेस मार्क्स दिए गए थे उस पर भी पहले काफ़ी ज़्यादा विवाद हो गया था। हालांकि ग्रेस मार्क्स को रद्द करने का फैसला अब सुप्रीम कोर्ट से सामने आ गया है, लेकिन पेपर लीक होने की इसमें आशंका बनी हुई है, जिसके चलते कई छात्र संगठन सामने आ रहे हैं और मांग ये उठा रहे हैं कि इस पर सीबीआई जांच करवाई जाए और सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में ही या फिर किसी अन्य स्वतंत्र एजेंसी को जांच का जिम्मा दिया जाए। अब इस पर क्या कुछ होता है देखेंगे आठ जुलाई को, क्योंकि सुनवाई होनी है और गड़बड़ियों को लेकर काफ़ी ज़्यादा आरोप इस बार नीट की परीक्षा पर लगाए जा रहे हैं। बहुत सारे छात्र ऐसे थे, लाखों छात्र जिन्होंने दिन रात मेहनत की थी इस परीक्षा को क्वालिफाई करने के लिए। अब अगर परीक्षा रद्द हो जाती है तो बिल्कुल इसका खामियाजा भी सबसे ज़्यादा छात्रों को ही भुगतना पड़ेगा। लेकिन पेपर लीक होने का मामला अगर सामने आता है तो लाजमी सी बात है, रैंक में जिस तरह का उतार चढ़ाव आया होगा तो उससे भी छात्र खफा रहने वाले हैं और एक तरह से सस्पेंस या कंफ्यूजन हमेशा ही उनके दिमाग में बनी रहेगी। तो इसीलिए अब छात्र ये भी मांग रखने लगे हैं कि अगर पेपर लीक हुआ है तो फिर पर, तो फिर परीक्षा रद्द होनी ही चाहिए, क्योंकि जिन छात्रों ने मेहनत की है उन्हें उनका मेहनत का फल मिलना बहुत ज़रूरी है, बजाय उन छात्रों के जिन्होंने पेपर खरीद लिया होगा। अब देखिए, एक और मामला सामने आया है। ये टीजीटी बैच वाइज नियुक्ति से जुड़ी जानकारी देना चाहेंगे, क्योंकि 13 मार्च 2024 को टीजीटी की बैच वाइज भर्ती की मेरिट लिस्ट जारी कर दी गई थी और आर्ट्स में जो टॉपर हैं मेरिट में, मेरिट लिस्ट में जो यानी कि जिनका नाम सामने आया है as a topper arts subject में, वो सुनीता देवी हैं। और सबसे बुरी बात ये है कि देखिए, नियुक्ति तो इनकी हुई नहीं, लेकिन उससे पहले ही रिटायर हो गई हैं। हालांकि जब नियुक्ति नहीं मिली तो रिटायरमेंट वर्ड का हम इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, लेकिन सिंपल भाषा में समझाने के लिए हम ये बात कह रहे हैं कि नियुक्ति अभी तक मिली नहीं थी और उससे पहले ही एक तरह से रिटायर हो गई। और वजह इसकी ये है कि इनकी उम्र पूरी हो गई थी, अट्ठावन वर्ष ये अपने पूरे कर चुकी थी। पिछले दो से तीन महीनों से लगातार इनकी ओर से ये अपील की जा रही थी कि नियुक्तियां जल्दी दे दी जाए। अगर ऐसा हो जाता तो एक या दो महीने तक भी अपनी सेवाएं ये दे सकती थी, लेकिन अब इनकी आयु सीमा पूरी हो चुकी है, जिस वजह से सेवाएं नहीं दे पाएंगी और एक बड़े लाभ से ये वंचित रह गई हैं। इतना ही नहीं, इसके अलावा पंद्रह के करीब अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो कि दो साल का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड भी अपना आप पूरा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो भी अट्ठावन वर्ष के होने को आए हैं। बहुत कम समय इन अभ्यर्थियों के पास रह गया है। तो ये टीजीटी की मेरिट लिस्ट देखिए कब जारी कर दी गई थी, तेरह मार्च 2024 को, और अब उसके बाद भी तीन महीने गुजर गए हैं। लगातार सचिवालय के चक्कर टीजीटी अभ्यर्थियों की ओर से काटे जा रहे हैं कि बैच वाइज भर्ती में इन्हें नियुक्तियां दे दी जाएं, इनकी उम्र पूरी होने वाली है। और एक महिला के साथ ऐसा हो भी गया है, ये अकेली नहीं है, कुछ और भी ऐसे केसेस सामने आए हैं जहां नियुक्ति मिली नहीं और मेरिट लिस्ट में नाम आ गया था, लेकिन पहले ही रिटायर एक तरह से हो गई हैं।
तो इस वजह से ये लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान चल रहे हैं। दूसरी ओर शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की ओर से हवाला ये दिया गया था कि टीजीटी और जेबीटी बैच वाइज भर्तियों में नियुक्ति सबसे पहले ट्राइबल इलाकों में इन शिक्षकों को दी जाएगी, क्योंकि वहाँ पर शिक्षकों की कमी है। सिंगल टीचर के साथ भी स्कूल चल रहे हैं या विदाउट टीचर भी कुछ एक स्कूल चल रहे हैं। लेकिन ये ज़रूरी है कि समय से नियुक्तियाँ दी जाए, तभी तो ये अपनी सेवाएं दे पाएंगे, नहीं तो बड़े लाभ से इन्हें वंचित रहना पड़ रहा है। पूरी ज़िंदगी सुनीता देवी ने इस नौकरी का इंतज़ार किया होगा और देखिए जब बारी आई मेरिट लिस्ट में भी ये टॉप पर बताई जा रही हैं, आर्ट्स की टॉपर हैं, लेकिन फ़ायदा क्या है उस बात का जब इनकी उम्र ही पूरी हो गई, अब ये इसके लिए एलिजिबल ही नहीं रही। देखिए अभी प्री मानसून की बौछारें भी शुरू नहीं हुई है, लेकिन उससे पहले ही दुर्घटनाओं में तकरीबन 21 लोगों की मौत डूबने से हो गई है। एक नया आंकड़ा आज हमारे समक्ष आया है कि दुर्घटनाओं में कितने लोगों की जान गई है। सबसे ज़्यादा जान माल को लेकर नुकसान हमें क्योंकि मानसून में ही देखने के लिए मिलता है, लेकिन मानसून से पहले जो इस बार आंकड़ा सामने आया है वो भी डूबने पर, वो आपको अपडेट दे देते हैं। 21 लोगों की मौत हादसावश डूबने से हुई है और इसमें सबसे ज़्यादा जिला सिरमौर में 9 मौतें दर्ज की गई है। जंगल में जो आग लगी है या घरों के आसपास आग लगने से भी 13 लोगों की मौत हो गई है। 5 लोगों की मौत सांप के काटने के कारण हुई है, 7 लोगों की मौत बिजली का करंट लगने के कारण हुई है। तो अचानक से देखिए इन मौत के मामलों में वृद्धि हो रही है जो कि दुर्घटनाओं से यहाँ पर मौत हुई हो। अभी मानसून की बौछारें शुरू नहीं हुई है, उससे पहले हम कहना चाहेंगे बड़ा आंकड़ा निकलकर सामने आया है। हालांकि सरकार और प्रशासन की ओर से दावा किया गया है कि इस बार मानसून को लेकर पहले ही कुछ एक नई व्यवस्थाएं कर दी गई है और छात्रों को भी परेशान ना होना पड़े, इसके लिए भी शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की ओर से नई अपडेट दी गई थी कि स्कूल भवनों की इमारतों को पहले ही यहाँ पर चेक करवा दिया गया है कि आखिरकार कोई ऐसी इमारत तो नहीं है जो कमज़ोर हो या ज़्यादा बारिश होने के चलते जहाँ जिस इमारत की गिरने का खतरा हो। तो इस बार एहतियात बरती जा रही है और मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से ये कहा गया है कि इस बार उतनी ज़्यादा ज़ोरदार बारिश होने के आसार नहीं हैं क्योंकि सर्दियों में भी जमकर बारिश हुई है। लेकिन ये बात भविष्य के गर्भ में छुपी है, इस बार देखना होगा मानसून कैसा रहता है और सावधान रहने की भी आवश्यकता है। देखिए पुलिस भर्ती पर आना चाहेंगे क्योंकि 18 जून को जो कैबिनेट की बैठक होने जा रही है उसमें फिर पुलिस भर्ती का मामला जाएगा और वजह बड़ी ये है कि भर्ती नियमों में एक दफ़ा फिर संशोधन होने जा रहा है। ये तीन बड़े बदलाव होंगे। मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना को ये निर्देश जारी किए गए हैं कि एक साल की छूट दी जाए आयु सीमा में। ये इसलिए क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट के चलते ये भर्ती लटक गई थी और बहुत सारे अभ्यर्थी इसमें शिकायत ये कर रहे थे कि कुछ की तो उम्र भी अब गुजरने वाली है, इसके बाद ये एलिजिबल नहीं रहेंगे इस भर्ती के लिए, इसलिए एक साल की छूट अब यहाँ आयु सीमा में पुलिस भर्ती को लेकर दी जा रही है। इसी वजह से ये मामला कैबिनेट बैठक में जाने वाला है। हालांकि तीन इसमें नए बदलाव होंगे क्योंकि मुख्य सचिव की ओर से एक बैठक ली गई है जो कि होम, कार्मिक विभाग और पुलिस विभाग के साथ उन्होंने ली है। अब ये तीन कौन कौन से नए संशोधन होने जा रहे हैं इसमें जानकारी आपको दे देते हैं। पहली बात तो यही है कि एक साल की छूट आयु सीमा में दी जा रही है और दूसरी बड़ी बात यह है कि जवानों की हाइट को लेकर भी अंकों में बदलाव हो सकता है। तीसरी जानकारी, लोक सेवा आयोग की ओर से एक सवाल पूछा गया था जिला कैडर को लेकर, क्योंकि क्लास थ्री की जो भी भर्तियाँ रहती हैं वो उसमें आवेदन स्टेट कैडर में ही लिए जाते हैं, यानी कि राज्य स्तर पर ही लिए जाते हैं। तो ऐसे में जिला कैडर को लेकर जो सवाल पूछा गया है उसका जवाब अभी तक लोक से, लोक सेवा आयोग को मिला नहीं है। इसमें भी थोड़ा सा इंतजार करना होगा। 1226 के करीब ये पद भरे जाने हैं और काफ़ी समय से बेरोजगार युवा इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन अब फिर से संशोधन होने जा रहा है भर्ती नियमों में, तो थोड़ा सा इंतज़ार और बढ़ गया है। लेकिन उम्मीद जताई जा सकती है कि जब तक ये तीन उपचुनावों का कोड ऑफ कंडक्ट हटेगा, शायद उसके बाद जल्दी ही ये भर्ती प्रक्रिया पूरी हो जाए। और मंशा भी ऐसी ही लग रही है सरकार की कि ज़्यादा से ज़्यादा बेरोजगार युवा इस भर्ती में भाग ले सके, इसीलिए देखिए एक साल की जो आयु सीमा है उसमें छूट दी जा रही है। अगली बात चार पोस्ट कोड की भर्तियों को लेकर करना चाहेंगे, क्योंकि देखिए जब हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग भंग कर दिया गया था तो उसके बाद राज्य चयन आयोग का गठन हुआ था, लेकिन ये राज्य चयन आयोग का गठन करने में थोड़ा सा समय लग गया। इन बिटवीन लोक सेवा आयोग को क्लास थ्री की सभी भर्तियां दे दी गई थी। तो अब नए सिरे से भी कुछ एक भर्तियां होनी हैं और युवाओं में काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार है, उनके लिए एक अच्छी खबर हम लेकर आए हैं। ये तीन से चार के करीब पोस्ट कोड ऐसे हैं जिनमें जल्दी ही भर्ती प्रक्रिया शुरू होने वाली है, क्योंकि सिलेबस इसके लिए फाइनल हो गया है और जो सोमवार से सप्ताह शुरू होने जा रहा है इसी में ही ये नई नई भर्तियों का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। हालांकि ये वही पोस्ट कोड है जो पहले लोक सेवा आयोग को दे दिए गए थे, लेकिन अब दोबारा से राज्य चयन आयोग को वापस देने की बात इन्हें हो रही है। अभी तक दिए नहीं गए हैं, अब बीच में फाइल फंसी है, लेकिन जल्दी ही राज्य चयन आयोग को ये क्लास थ्री की भर्तियां करने का मौका मिलेगा और युवा युवा भी जो इंतज़ार कर रहे हैं नई भर्तियों के लिए, उनका भी ये इंतज़ार एक तरह से खत्म होने वाला है। दो और भर्तियां हैं, देखिए कंडक्टर भर्ती, इसका भी बेसब्री से इंतजार हो रहा है, बीच में प्रक्रिया लटकी हुई है। और दूसरी ओर पशुपालन विभाग में वेटनरी फार्मासिस्ट की भर्ती को लेकर भी बात करेंगे, क्योंकि चुनाव आयोग में भी हालांकि परमिशन के लिए ये फाइल भेजी गई थी, अगर वेटनरी फार्मासिस्ट की बात करें, लेकिन अनुमति इसमें नहीं मिली है। और परिवहन में कंडक्टर भर्ती को लेकर फाइल ही मूव नहीं की गई है, जिस वजह से अब तेरह जुलाई तक का इंतज़ार इसमें करना होगा, क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट लगा हुआ है। उसके बाद ही अब ये भर्ती प्रक्रिया जो बीच में लटकी है पूरी हो सकती है। अब परिवहन की ओर से तो फाइल ही मूव नहीं की गई, लेकिन वेटनरी फार्मासिस्ट के लिए जो परमिशन मांगी भी गई थी वो चुनाव आयोग से नहीं मिली है। दूसरी ओर टीजीटी जेबीटी बैच वाइज भर्ती का भी इंतजार हो रहा है, लेकिन अभी तक ये मामला भी चुनाव आयोग के पास गया हुआ है, कोई रिस्पॉन्स इसमें नहीं आया है कि फिलहाल अभी कोड ऑफ कंडक्ट के बीच ये भर्ती प्रक्रिया पूरी हो सकती है या नहीं, नियुक्तियां दी जा सकती है या फिर नहीं। तो ये चार के करीब भर्तियां हैं, टीजीटी और जेबीटी बैच वाइज भर्ती, दूसरी वेट, तीसरी वेटनरी फार्मासिस्ट की भर्ती पशुपालन विभाग में और परिवहन में कंडक्टर भर्ती है। चारों ही लटकी हुई हैं और अब कोड ऑफ कंडक्ट लगा है, चुनाव आयोग पर निर्भर करता है कि किस तरह का रिस्पॉन्स सामने से आता है।
देखिए, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने शिमला जिला के ठियोग विधानसभा क्षेत्र के नारकंडा का दौरा किया है और स्थानीय लोगों से भेंट कर उनकी समस्याएं भी सुनी। उन्होंने कहा कि राज्य के इतिहास में पहली बार प्रदेश सरकार ने मंडी मध्यस्थता योजना यानी कि एमआईएस के तहत सेब उत्पादकों की सभी देनदारियों का भुगतान कर दिया है। काफ़ी समय से इसका क्योंकि बागवान इंतजार कर रहे थे। पिछली भाजपा सरकार की 90 करोड़ रुपए की देनदारी सहित सभी देनदारियों को निपटाने के लिए एक सौ तिरपन करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। ये बड़ी बात मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से आज कही गई है। ये क्योंकि ठियोग विधानसभा क्षेत्र के नारकंडा का दौरा कर रहे थे और इसी बीच महिलाओं को लेकर भी इन्होंने बड़ी बात कही है। तकरीबन नारकंडा में एक सौ तिहत्तर के करीब लाभार्थी महिलाएं ऐसी बताई जा रही है जिनके खाते में पैंतालीस सौ रुपये डाल दिए गए हैं। मुख्यमंत्री ने पैंतालीस सौ रुपये हस्तांतरित किए हैं और आवेदन हालांकि नारकंडा से काफ़ी ज़्यादा आए थे, लेकिन जो पात्र महिला थी केवल उनके खाते में ही ये राशि दी गई है। ये पहले ही मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से स्पष्ट कर दिया गया था कि तीन महीनों की राशि एक साथ डाल दी जाएगी एक अप्रैल से, क्योंकि महिलाओं को ये लाभ मिलना था। उन महिलाओं की ओर से पहले ही आवेदन कर दिए गए थे और जो जो पात्र थी उन्हें एक साथ अब पैंतालीस सौ रुपये खाते में डाल दिए गए हैं। इसके अलावा एक और आंकड़ा सामने आया है इसी योजना के तहत, क्योंकि इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना है और इसी योजना के तहत पंद्रह सौ की राशि हर माह महिलाओं के खाते में डाली जा रही है जो कि पात्र महिलाएं हैं। तो शिमला जिला में दो हज़ार पाँच सौ उनसठ महिलाओं को पैंतालीस सौ रुपये प्रति महिला यहाँ पर प्रदान किए गए हैं और इस पर कुल एक करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। एक करोड़ से ज़्यादा की राशि इस पर खर्च की गई है। तो शुरुआत हो चुकी है इस योजना की और आने वाले समय में और भी आवेदन लिए जाएंगे और उसमें देखा जाएगा कौन-कौन सी महिलाएं इसके लिए पात्र हैं और फिर योजना का लाभ उन महिलाओं को भी दिया जा सकेगा जो अभी तक इससे वंचित हैं और बिल्कुल इसके लिए जो पात्र होंगी। तो फिलहाल के लिए यही जानकारी, फिर मिलेंगे नई खबर के साथ। देखते रहिए Divya Himachaltv। धन्यवाद।